आज का टॉपिक है कि हम लोग PF ECR फाइल कैसे जनरेट करें आप सभी को पता होगा कि PF चलान सब्मिट करने के लिए हमें टेक्स्ट फाइल अप्लोड करना होता है UN Portal के अंदर तो उस टेक्स्ट फाइल को हम Excel से कैसे जनरेट करें उसके ओपर मैंने आज ये वीडियो बनाई है तो वो टेक्स्ट फाइल जनरेट करने के लिए हमें बस 5 स्टेप्स फॉलोग करने होते हैं तो पहला स्टैप होता है जिसमें कि हमें डेटा को PFE CR file format में insert अब करना होता है आपका जो भी data है CR format का वो सारा data आपको उसके अंदर input करना होगा तो guys जो data है मैं आपको दिखा देता हूं PF ECR का ये format है ये format आपको easily internet पे कहीं भी available हो जाएगा और PF की site पे भी आपको बहुत easily मिल जाएगा और अगर आप लोग चाते हैं तो ये same जो link है मैं आपको share कर दूँगा, वहां से आप download भी कर सकते हैं तो यहां पे 11 columns होते हैं जिसके अंदर हमें data input करना होता है पहला column होता है UN का जिसमें कि आपको सभी employees का UN number insert करना है second column is name सभी का नाम insert करेंगे, third column is gross wages, इसमें आपको सभी employees का gross wages insert करना है fourth column is EPF wages इसमें आपको सभी का EPF wages करना है insert, fifth column is EPS wages sixth column is EDLI wages seventh column is EPF contribution share, यानि 12% employee का share जो होता है, वो अपको insert करना है, and the next column is EPS contribution being remitted, यानि कि EPS contribution 8.33% of the EPS wages, difference of the contribution, difference 3.67% आता है यानि कि employer का share PF का, minus जो employer का, pension fund का share होता है, वो minus करके, जो difference आता है, वो यहां पे insert करना होगा NCPT is no contribution period days and the last column is refund of advances, यानि कि जो भी aries वगयर है, वो आप यहां पे insert करेंगे तो guys, इस format में मैंने एक dummy data fill किया हुआ है, आप लोगो को दिखाने के लिए, आए मैं दिखाता हूँ आपको right तो guys, यह रहा वो ECR file का dummy data जो मैंने already यहां पे fill करके रखा हुआ है यहां देखेंगे कि पहले column में मैंने सभी employees का UN number डाला है, यह dummy data है right, फिर सबका एक dummy name insert किया है, gross wages मैंने एक लिए हुए है सभी के, सभी का मैंने PF wages लिया हुआ है, EPS wages लिया हुआ है, ADLI wages लिया हुआ है और यहां पे 12% के rate पे मैंने employee का EPF contribution input किया हुआ है और यहां पे मैंने next column में EPS contribution डाला है, 8.33 percent of EPS wages इन दोनों का difference जो आएगा वो मैंने यहां पे डाला हुआ है NCP days में no contribution period days डाला है जो अलास में आप देखेंगे यहां पे 3 लोगों के लिए no contribution days डाला हुआ है and refund of advances तो यह था जो data मैंने already हां पे input करके रखा हुआ आप लोगों दिखाने के लिए कि text file कैसे generate करें, तो guys simple सा step है, यहां पे हम लोगने first step complete कर लिया है, data input कर लिया हमने right, second step देखते है, second step है, save the excel file in comma delmiated format, right csv comma delmiated format में हम इसको save करेंगे तो आईए, इसको save करते है comma delmiated format में तो यहां से मैं save as पे जाऊंगा और browse करूंगा कि मुझे उसे कहां पे save करना है save करने का option के लिए देखेंगे यहां एक option मिल रहा है comma delmiated right, csv comma delmiated इस format को मैं select कर लूँगा और उसको मैं save कर दूँगा, desktop पे यह मैंने कर दिया save okay guys, तो आईए देखते हैं मेरा वो format कहां से हुआ, यहां देखेंगे आप मेरा यह data csv format में save हो चुका है अब देखते हैं कि next step क्या कहता है so guys next step में third step है open with text अब हमें उस file को text format में open करना है तो उसके लिए हम simple सा file पे right click करेंगे और इसको open with कर देंगे notepad open with notepad करते ही हमार पास data इस तरीके से आ जाता है right तो हमने text format में इसको open कर दिया है next step क्या है replace comma with hash tilde hash all right तो यहां पे simply मैं पहले सारा data select कर दूँगा control a press करके और commas को replace करना है हमें hash tilde hash तो उसके लिए मैं press करूँगा control h control h press करते ही आपके पास में यह dialogue box खुल कहा जाता है इसमें हमें find what में डालना है comma replace with में डालना है hash tilde hash and इसको कर देना है replace all replace all करते ही commas सारे change हो जाएंगे hash tilde hash ते आप यहां देख सकते हैं जितने भी commas है वो hash tilde hash से change हो चुके हैं तो हम लोगों ने अपना काम 90% complete कर लिया है अब जो next है सबसे पहला आप उपर का header को delete कर दे और make sure कि आपका last में कोई भी extra space नहां हो तो यहां पर आप देखेंगे कि यहां पर एक extra line है इसको मैं delete कर देता हूं और आपका यह file completely ready है save करने के लिए अब मैं इसको save कर देता हूं text format में तो again मैं इसको save as pf.ecr text file करके save कर देता हूं और guys मेरा data ready है pf portal पे upload करने के लिए यह text file जो है simply आप इसको यहां से pf के portal में upload कर दें और आपका चलान generate करने के लिए वो data ready होगा तो guys देखा कितना easy था pf का ecr text file generate करना ए excel से तो I hope यह आप लोगों को मेरी यह video पसंद आई होगी और अगर आपको यह video पसंद आई है तो please subscribe my channel and like this video and please press the bell icon to get notification on the next videos as well thank you so much have a good day